मन्च मर्दासी प्रिवित्र एक्रंजी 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 प्रंजन जी और संस्के साहित्य में जैसे कि आप सब जानते हैं योजकस तद्रदुद्लवा जो ओर्डिनेटर समन्वय दिलाने बाला बता है वो तुद्लवा बता है और मैं अगर गोस्वामी दुल सिदार जी की बाली में कहूं कि सतल पदारत है जगवाही तो सब कुछ है लेकिन योजन करने वाला जोडने वाला एक्रंजन लगोता है श्रीमान रित्रोत्तम डॉक्टर रजवी रमन जाजी इन्होंने ये काले किया है आपके और मेरे बीच में बे श्रीमती जाजी अधरवियां दॉक्टर सुनुमाली जी और अजेर जी अजेर रावियकी से आपसे पड़ी चाहिए हुआ और आप सब इसलिए कि नाम इतना में अभी जाना है भाकियों जब आकाश्वाणी से यम आकाश्वाणी संप्रतिवाद्ता श्रीमता को आप सब हमारे संस्कृत संबंद आपके और हमारे बीच में हैं इस सांस्कृत संबन जिसकों कह सकते हैं आप सब को सविने प्रणाम के साथ मैं अपना वक्त प्यार में करता हूं महाकवी कालिजास के बारे में कुछ कहना उन्होंने खुद रभुवर्श में कहा है क्वा सूर्यम प्रभुवर्शा क्वा चाल पंशया मति रभु नामन में बक्षि मने रभु परंपरा का रभु कुल परंपरा की बाद जब मैं कहने जा रहा हूं तो कहां तो सूर्य से उत्पन हुआ ये रभु कुल और कहां मेरी अलप मति मैं कैसे इका वर्रण कर पौना जैसे कोई व्यक्ति महा समुत्र को तैरना चाहता है छोती सी नवका को लेकर वो बहुत कठीन काम है दुश्टर काम है वैसा ही मेरी अलपश्या मती है वो रघुकुल की बात जब कहने जाएगे तो कैसे कर पाए कि मुझे नहीं पता है ठीक वैसे जैसे कोई वामन, कोई बोना व्यक्ति उची डाल पे लगा हुआ फल तोड़ने की कोशिश करता है वैसा ही मैं प्रियास कर रहा हूँ तो मैं भी महा कवी के वानी में अपने भाव इसी तर रगना चाहूँगा कि महा कवी कालिदास के बारे में कहना बोड़ना कि अपनी बात आपके सामने रखना ये मैं सहसकर करूँगा आरंभा में उन्होंने मंगलाचार अविक्यान शाबुतलम ने किया है संस्क्रित के चात्र सज्ञानते उन्हें जिसकों नांदी मुलते हैं इस नांदी में वोने शिव के आठ रूपो का वरना किया है अश्टमूर्थी शिव की बंदना की है उन्हें मुझे जब भी उसन मिलता है जाजी तो मैं बोलता हूं कि सिधा प्रश्चा होता है क्या इश्वर्थ को हमने देखा है इश्वर्थ का हमने अख़ो किया है हमारे आस्था हमारे शर्था ये सब है लेकिं उसकी अलबूतिक्या कवी हुई है इस प्रश्च का इस जिद्यासा का उत्तर महाँ पे भी देते हैं इस नामदी में कि शिव माने गळियाँ शिव माने अच्छा ध्रव शू loves और तो और उब कहा नहीं है हमने जीवत पाया है यह शीव्क के कारण भद्रता के कारणी तो है हम उस देश में उत्पर अ हुए है जिसका नाम भारत है वो भी उखी अंकि ट्रिपा और भद्रता के कारणी तो है तो फिर एक प्रश्ण होता है तो क्या दूसरी दूसरे भुभाग में जो पैदा हुए है उनका वो भागय नहीं है उनका भी भागया है किन्तु जब तुल्ना होती है तो तुल्ना में प्लस माइमस पॉइंट लगाया जाते हैं तो इसी तरह से महागविकालिदास भगवाण शीव की अर्ष्ठमूर्टी जिसमें राध देन, सूर्य, चंद्र, अगोता भविक इसकी कल्पना करके कहते हैं वो प्रत्यक्षा है भारती संस्क्ति में प्रत्यक्ष में प्रद्वता सूर्य को हम कहते हैं, गंगा को कहते हैं और इस प्रदाव से जितनी भी दिल्पे शक्तिया हो प्रत्यक्षद्य मता हैं। उनका अनुभव उनके साथ जूपने से होगा के बाएं उनके साथ हमारा तालाह में संब्द स्थापित। तो महामी काईदास के बाणे में मैं लिवाज्या के साथ हैं। या श्रेष्टिनी स्रष्टु राध्या वाहते वेधे होतं। याह विर्याच भोत्त्री येक्वेकालं विधत्तह शुति विशय गुनाः। या स्थिता व्याप्यपिश्वं। या स्थिता व्याप्यपिश्वं। या माभुह सर्वभीजप्रप्रतितियया। प्राणिनह प्रानवंतर। प्रत्यक्षाकि प्रपन्नस्तनु विरातुवा। ताविरश्टा विरीश्व। मुझे इस नौरात्र के अउसर पर यहां आने का उसर मिला है। और आसुनकर्पि माभगवत्य करणी देवी के दर्शन करने का जो सौभवक्य मिला है। भाय रजुरी रमन जाजी और महेंद्र और पुरा परिवार इसके लिए मेरे कार्तक के ज्यापन के मतलब जो है। पात्र है। भारत जिसने 51 शक्ति पीठे है। भारत जिसमें बातर्श जोतिल लेके है। भारत जो हिमालय और गंदा के पहचान रगता है। उस देश में एक ऐसा उत्ति उत्पन होता है। जो कहता है में तो पहुँँ थोड़ा जानता। लेकिन फिल भी मैं साहस करता हूँ कि मैं कुछ कहता। उनके बारे में आदरणीय हजारी परसाथ वीविदी जी लिखते हैं। वो क्या कहता है काहिदास के बारे में। भारत वर्ष के रिशियों, संतों, कलाकारों, राजबुरुषों और विचारकों ने जो कुछ उत्तम और महान दिया है। उनके सहस्त्रों वर्षों के जिहास का जो कुछ सौंदर्य है। उसमें मनुष्य को पशुर सुलव धरागव से उठाकर देवत्पकों प्रटिष्ठाबिक करने की जितनी विध्यों का संधान किया है। उन सब को लगि, मोहब और सर्शक्त वानी देने का काम कालिदास के किया है। यह आचार्य विध्यों पुटिशन है, जो हमारे भगवत श्रण उपाज्य है। यह पुस्तक आपने पड़िवी होगी, जिन्होंने कालिदास का संकारिन भारत या कालिदास का भारती या परिदिश्य जो भी नाम पुस्तक की बही नाम है। उसमें इस बात काम लें किया। कालिदास की साथ कृतिया हैं। अभिध्याई शाकुता, मालिभाद इमित्रण, विक्रवों वश्रिय अमितीन नाठा। प्रितुसंगहाः और मेकदूत, गिति कालिद के उप्याँ पे सकते हैं। और रभुवनश्रम, कुमार संदरवन, दो महां कालिदू। इस बतार से एक और उत्तलेश्व डुत्य कालिदा भी संदरड़ाता है जो उनकी गिति मानी जाते हैं। इसलिए उसके बारे में जादा आपिस्तास करने है। इन गंथों के अध्याँ से भारत कैसा था या कैसा रहा है और आगे कैसा होना चाहिए इस सब अध्याँ विद्वानों ने किया हुआ। लिए है। तो आईए एक थोड़ा समयापकी सामने किवल कालिदास के सब ग्रंथों में काह थोड़ा सपर्ष किया है वहाने भारत कि बारे में भारतिय परंपराओं के बारे में भारतिय वांगवई और वैदिक परंपराओं का जोहां बरर रुबन किया है थोड़ा साथ की सामने अपनी अल्ग मती के दुशा जबता हूँ मूलता नहां कोई काहिदास को शैयो कतावन भी माना जाता है रुबनिश में वागर्था विवसंपित्तो वागर्थ प्रति बत्ते यगता वितरो बंदे पार्वती परवेश्वनों ये और ये याश्रिश्ती सश्तु राध्या वहते विधि हुतं ये और विक्रमोर्वशियम ये श्रिवासम वास्ते या वेदेशु उन्हों है श्रिवकी उपासना का बंगलाचन किया माने प्रत्य और वेवदुतम्य का कष्टित कांता विरहा कुरुना स्वाधिक आराण प्रमत्त उससे पहले हिमाले का परना स्थिताह का जिप्या अस्तित तरस्यां दिशियेवत आत्मा हिमालयो ना मनला धिराजागा पुर्वा पर्क्तो यजरावदा यस्तितो प्रत्य प्रत्य व्यायो मानला यानि कि इस सभी और विक्मार सम्भम अपने आपने हैं ही है तो ये शैवत है इसके बारे में कोई दोराए नहीं है और उन्होंने इस सच्चम शिवं सुन्दर जो तत्व है साहित यगा उसको अपनी वानी से ज्यादा से ज्यादा जन्मारस में प्रतिश्णा के दिया अगर आप कविंदर रविंदर को पढ़े अगर प्रेंचन को पढ़े मातमा गांधी के साहित्य को पढ़े शैप्स्पियर को पढ़े तो जो भी सर्जद रजना का अपनी बार वो सहज में सरण भाषा में कहता है वो जन्मारस तक ज्यादा पहुँचता है और सभी व्यक्ति बहुत भाषा का परा विब्बान पंडितों ज़रूरी नहीं है और इसलिए कभीर साहर कहते हैं कि पूथा पढ़ी-पढ़ी चलुआ पंडित भयार उनका यह जो प्रहार है केवल शाफदिक ज्यान या केवल भाषा के तंबता ज्यान रखने वाले प्यक्तियों के लिए हैं उनका कहना है कि अगर समझ में आती है बात तो सरल भाषा से भी वह बात समझी जा सकती है और इन महापुरुषों ने यही काम किया और इसलिए भार पुरानों की जो भाषा है वो सरल है उन्हीं की अपिक्षागर वेद बंत्रों की भाषा हम समझने जाते हैं तो उसमें वो टेक्निकली और भाषा का जो एक विशेश यान होना चाहिए वो सब सर्वजन सुलब न के सांइन रखू है कि आदिकाद्व्यख रामया यहां कि संस्प्रिट कंग डक्सर भारत में पर्म पराथ में जैसे हमारे रामसरीत महरत के यहां परंपराया आया हमें तो अहरे रायुत राउसित्ता मुझ बूजराड सभी जगा तो दक्षना भारत में वालमी घराँह찰 क तो इस तरह से यह राज्यों की विभिन्दता है इसके पीछे पहीं कारण है वहां को समझने के लिए अगर भाशा सरव सहर है तो हम आसानी से समझ सकते हैं और यही काम वहां को विका अदास के किया है जो गूठ जीवन के तक वजे उनको सरव दाशा में हमाने समने रखा और उस बात को समझाने के लिए फिर उने नाटक के रूपे उस बात को क्योंकि अगर अविज्याद शानुकलंत के हम बात लें तो वह महाभारत का कि भी पुराओं में भी ये कथा आती है विक्रवो रशियंव नाटक के पो वेद में भी है और पुराणों में भी है या अख्याद उसको लेके उन्होंने अपनी मौलिक सर्जना के साथ इसको हमारे सामने रखा मालविकाग मिंट्रम उनकी अपने ऐतिहासिक तर्थियों क प्रफम दिन जब बादलों को देखता है तो अपने प्रियतमा को संदेश बेखता है तो कि राम की विप्रणब पर और कोई साधर ने ना मोबाइल फॉन है जिससे कि SMS कर सके और ना कोई उसकी सुविदाया जी तो इसलिए उसने मेल को दूत बना कर अपना संदेश उस तक हो और उसमें जो उन्दभावणा एही है, ऐसे तो बहुत सारे लिदारण है लेकिन ए मैं आके सामने पर हूँगा जो विप्रलंब श्रिंघार का त्वामादिख्यप्रण्यपुपितां धातुरागेशिलायां आत्मानंते जर्वतितं यावदिच्छामिकर्दुम् अर्ष्रेस्तामन् मुहुपचिते द्रिष्टिनालुप्यते में प्रूरस्तस्मिन्नपिनसवते संगमन् नौप्रिताम्ता संगमन् नौप्रिताम्ता कवी की कल्पना अपने प्रियतामान को संधेश भीट के बारा देता सारा रास्ता बताता बहुत सारा कुछ है आप सब लोग संस्क्रिट के विध्यारती जानते पड़ते हैं जब वो संधेश लेता तो उसको कहता कि ये तीन मेहने बिद गए चौथा मीना की बिद जाएगा और जब डिवो थाने का दशी आये लिश्राप समात होगा अपना मिलन होगा लेकिन उससे पूर्व यहां जहां मैं वियूकतर आंगे याश्र में हूँ वहां मैं क्या करता हूँ? तुम्हारी याद मुझे बहुत सताती है business उंल्य क्या करता हूँ? यहां शिला पत्तर की शिला पर गेरु का जो और बेंद गख्णा में उससे तुम्हारा बनाता हॉ और तुम्हारा चित्र में आकर तेरे साथ जब मैं कई दिन बिताता था और अपनी जो तुटिया थे उसी ख्षमा याजना के लिए तुम्हें प्रणाब करने जाता हूं तो उसी समय वियोग के डुख के कारण मेरे आखों में आशू आते हैं और उन आशों से तुम्हारा च नहीं होनेते रहा है। हमारा वी प्रणाब ल्योग एतना लखतो रहते। त्वा मालिख्य प्रनायकुपिता है आप जो प्निकल घंते घंत ल र मेंद से नहीं हमारा फिक्रोंगे भ्रणाब के मिनि शिलाया आत्मानम्ते चरनपदितं यावद इच्छामिकर्दुम् अश्रेस्तावन मुहुरुपचिते यह बहुत ज्यादा आस्वाते हैं आंकों में अश्रेस्तावन मुहुरुपचिते दृष्पिराल उप्यते में मुझे दिखना जी बन हो जाता है क्रूरस्तस्मिन अपिनसारते संगम लौृत्रितांता यह है कालिदास के लिए श्रिंगार का वालन को आख जांते हैं इलम किलाब्या लबारू हरंबपू शाकुतर का दुस्तों है किमिवहयमदुराना मंदनम्ना प्रितिनाम के प्रसुद्र श्रों के मिलता ऐसे बहुत सारे श्रिंगार का या बीद का या रोग्र का नवरस्त और प्रते गरस्त में कालिदास की लेखनी जब चलती है तो विश्रते सभी साहितिक कह सके या जो भी हुरती जितने भी सारस्वत साजणां के लोग है वो बाह बाह कहते हैं क्यों कि वो साहज रुप में ऐसा लगता है ना विश्रत निकला हुआ उनका ना रस्पर है जो मा सरस्वती की प्रिपासे को दिखते हैं और उस रस को पुष्ट करने के श्र fabrics और अगर हम भारत रश्रत की बात कहें उनकी वानि में तो हमारी जो परणड़ आममे पर के काले ले ल लेजिए उसके पारत का अभुतकालि ले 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 जये मधिपाल का भारत को दिखते हैं जो भी इत्यास के चात राट रह कि अकनेत सब लिया है विश्थार से कैसे उका काल ने धारिक किया कालिदास कब थे और उसमें भारत कैसा था और बाद में अजुवर्ति परंपरा आज इतनी है इसको अगर हम देखे तो हम जान देखे वर्णा परंपरा अब उतनी कुछ नहीं नहीं है कुछ जगा पर है लेकिन वह कहीं नहीं नहीं है अश्रम, परंपरा, ब्रंवनक्शक्لिय, वहईसे शुक्रव, चार वरण, ब्रह्वतल, नज्रIns, ग्रहस्त, वानक्रस्तर, वासिंज, तरधूש, आश्रम, यह सारे शुरिश संस्कार, यह को हमारी परंपरा, हमारी पहचान हैं, वो अभी भी लेकिंई जाओनोंने रभू अनष लिखा तो रभू के बारे मीदे बो कहते हैं तो क्या पहते हैं कि शैसमे अभ्यस्त बिद्या नां यौवने जहे शिनां शैशमे अभ्यस्त विद्यानाम यौवले विशरेशिनाम वार्थक्के मुनिम्रित्ताराम योगे नाम ते तरुत्याजाम यह हमाना जो आश्रम हमारी जवस्ता थी उसका एक दम चार चरण में अनुष्टुप में होने सब रख दिया के रखुवनशी कहसे थे बच्पन में तो अभ्यस्त विद्याखाने गुरुकुल में लेके विद्याख्यास करते थे यौवल में प्रस्तार्शमी हो के प्रजाद नंतुम मा के बच्चे स्थी जोक रिशत का हमारा वेद का वालेश है उसका पायर करते थे जो की गई तो वानपरस्त वार्धत के मुरिध्ता नाम वानपरस्तार्शमी वीद्यास क्यों मुरिध्यास के दियरे देने प्रविक्ति से मृध्य कियों पढ़ते थे और योगे इनामति अनुद्य जान और आंत में जो उम्रद पूरी होने पर शरी छोना उता था तो योग के द्वारा यारे पूरे सईयं, आच्रान और जितना भी अपना उर्द्वी करन हो सके आत्मा का अपना उस अनुभूति का साख्षाकार का उससर पर शरी छोने ते ते क्योंकि हमारे यहां मृत्यू को कभी भी अवरोध या कभी भी जिसकों कहें कि बिल्कुल जहां गती रुप गए ऐसा नहीं मानते हैं मृत्यू हमारे लिए एक स्केशन है एक पड़ाव है एक तरह से बदलाव है आप सब जानते हैं वहासां से गिरनानि यह थागिहा नवानी की नाधि यानि मृत्यू और मृत्यू की चो कलपना आर्दियो दर्शन में भारती साइटिय वह एक परिवर्तन है इसलिए हमारे यहां बालत को हमारे यहां प्रण परासने बाद आपकी सामने रख रहा हूं कि अभी की माताफिता गुरू वो कहते हैं कि मृत्यू से डरूने की कोई जरूरत नहीं है मृत्यू यह पढ़ाव है उसमें फिर जर्मा फिर आगे पढ़ा तक तक जब करके पूर्ण आर्मा की अवस्था सच्चिरा अन्हस वाई स्थीती नहीं हो जाती है तक तक यह यहां प्रण ब्यवस्था और आश्रम व्यवस्था की परिकल्गना की गई जो कि वेग्ड्यानि करके विग्ड्या निचल में कहता हूँ तो केवल शद्धै से मानने की ज़रूरत नहीं है केवल वेदों में कहा रहा रहा आए आचानों में कहा है हिसीरे दिह बाहने की आव्वस्था लिए है आप प्रेश्च्र कर सकते हैं, कि हम क्यों ब्रह्मचली आश्र में रहे कर विध्यात्रा भ्यासते हैं। क्यों केल इस तरह से जो फिवाः विवस्ता है, विवाः संस्ता की रूपम बाना जाता है, सुर्टिमें काला है। उसका पार्ण दरें। या क्यों मुनी वृत्ति धार करके वृत्त जीवन पिता हैं और क्यों आम्त में संध्यस्त होकर अपने आपको इस तरह से कड़ें तो उसके उत्तर आज के आधूनिक भारत और आधूनिक विष्व में सबसे ज्यादा हमाई साम्यागे मैं कुछ हुदार आपके समय दता हूँ शायद के आपको अपनी बात कहने में सबसे लगा हूँ सबसे मेरे में बात लेता हूँ थोड़ा अबतर होगे वारिया आज परियावन की बहुत बड़ी समस्थिया आप सब जाते हैं प्रदूशन enduring जिसमें स्वर्द प्रदूशन और नौइस पॉल्यूशन जल प्रदूशन वाते पॉल्यूशन एन्वायरमेंक पॉल्यूशन माँने परियावरण प्रदूशन जहां जहां और महानगरों में ज़ादा है drinking खुली जगह है प्राता भी बात हो रही थी, मैं तरह से बात हो रही तो मुझी ले जा रहे थे, तो मैंने कहा कि यहां कि इतना सारा कुछ है, महानगर में यह जुरूप नहीं है, बिप्ली में तो लोग तक्राते हैं आपसे, वहां आप चलिए सरफ पर आप फर्स और सेटंड गेर से आखे कि जगर नहीं है, बंपर बंपर प्राफिक चलता है, और केवल बिल्दी के बात मैंने कह रहा हूँ, सभी महानगरों के यह स्टिविन है, और वो रहा है, और होगा, क्योंकि यह एक संग्रम निक्राल है, लेकिन तो क्या जीवन हुट जाए, क्या यह हरे होना चाहिए, यह होगा, लेकिन इसके अफ़ोने के बाद इसके जो दुष्ट परिनाम है, उसको भी भोगने के लिए हमको तया रहना है, तो क्या करना चाहिए, इसका समाधान क्या है, अगर मैं आपके सामने रखूं, इस कौन आप जानते हैं ना, अंतरलाश्टी, विष्णा कॉंशेस्ने में में, एक उडरां तो उनकी पत्रीका है, back to godhead, back to godhead उनकी वैशे स्ँने मैं पढ़ा करता था, तो उसमें जादा से जाता है अली, ये कहा गया है, कि हमको सहाच जीना चाहिए, स्वावाविक जीना चाहिए, अगर स्वावाविक जीना तो स्वावीक परिवेर्श में र प्रदुशन, प्रदुशन के कारण भी तो हम ही है या अगुनिक सुक्सुई दाय है और ठील इसके लिए जब कालिदास शकुंतला को भेजने के लिए पतिक्री भेजने के लिए कंड़ रिश्य कब अपनी बाद कहते हैं तो वो पैर पोधों को संदोधिक करते हुए कहते है कि तुम सब लोग इस शकुंतला को अमिवति दे कि अपने पतिक्री भेजने और वहां में कहते हैं पागं नप्रधवं यवस्यकिनलं रुष्माट्सवपी देश्याव नादब्देव्यमंतनाव्यमवतांस्देहेदय यापल्लवं आद्येवं कुस्मप्रसूति समये यस्या मवत्युत्सवाथ सेयं यादिशकंतला अतिविहं सरवेई यह वही शकुंतला है जब किसी पैट वोदों में कोई फूल या कली लगते थी तो वो सेलिब्रेट करते थी और कहते थी आज मेरे इस पौदे में ये कली अपूल लगा हुआ है और आप रोगों के साथ जिसका सहजिवत्ता आदो अपने पतिक भी जा रही है आप उनको हट कर देगे इस तरह का वरणर और कई पत्यों में आप पाहेंगे तो मेरा ये गहना है कि ये प्राक्रिंटी जो हमारे आधूरिक समस्या रहे है तो उसका समाधान भी है हमें अवर्श्य में ये प्राक्रिंटिक पर आजकल जितने बड़े-बड़े बिल्डर है तो बरटी सोड़ी बिलिंग बना रहे है आपने देखा हुआ अपने कि को फ्रेंट में ये बना रहे हैं हम इस तरह से पर्यावन अनुकूल अमारी व्यवस्ता है बिजिली और उसका भी उस सारे प्रलोगवन उसी तरह का है लेकिन बस तुस्तिती दुस्ती है अब ये कहां जाके रुखेगा या किस तरह से हम कुना हमको साहत जीवन में आना होगा ये हम लोगों को इसका समादा है उद्धी जीवन को भूनना है तो आश्रम विवस्ता और वर्ण विवस्ता इसका कई विग्वान लोग विरोध मी करते हैं इसको युक्ति संधत नही आप एलिट क्लास गोलते हैं उच्छ मध्यम वर्ण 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 वर् प्राबरक्षत्नी रेश्य नांच नहीं किया, वो उनकी एकोनोमिकल आर्थिक स्थिति के आदार प्राप्णी भी कहां दिया, वर्लीकल तो आपको करना है पड़ेगा व्यवस्ता है, लेकिन उस व्यवस्ता की पीछे नहीं, जो आशर है, वो अगर विकास का नहीं है, वो अ हमारे जितने भी वेदोगी रिशी, हमारे जितने भी महीशी, मनीशी, ये भी इस बात को बार बार कहते हैं, और इसलिए प्राप्णी साथ के लिए कहा, आपके साथ बात होने थी, प्रवर्त्य इशागुता अनाम दिमिर्तिस्तु महां करा मनुस्तिका है, कि ये सहाज प् प्यार एक सत्य है ये, और इस बात को समझने के लिए हमको हमारे जो प्राचिन वान में है, इशार में जाना होगा, भारत अपने समय में, अगर उनका हम अध्यां करें एकियास के तृष्टी से, तो कभी सौने की जुरिया कहा जाता था, आपने सुना होगा, गाया होगा, हम भी सुनते हैंगे, और आज में इतना समृत्य है, कल ही एक्रदार मंत्री का स्युक्त राश्ट में संबोध हर भुआ, आपने सुना, और बार बार समय सुने पर होता है, और जैसे मैंने परिचे कि लिया, कि इतना बड़ा वहांदेश, इतना पुराना, जिसकी फर्पु मिलता है, दूसरे संत्र में विस्तार से कहूँगा, लेकिर अभी आपके सामने कहूं, कि बहुत सारी भर्णतधरना हैं संस्क्रित के बारे मैं, जैसे जनातर परंपराओं के बहुत साहित अनेकां भ्रांता, मान्यता, विश्कृ साह वरदम के जलते संस्क्रा मगभाय चाहपी। तत्र कारणानी संथी, अनेग विधानी कारणानी संथी, कानेचित तारानी बाद़ कानेचित आईथयहासी कारणानी संथी। परव असमावी सरवेई रभी ए तत अवगन्या। यह किल तत्रा नहीं तहा आशाया है वर्पपे तप अवगंत पे। क्यों ऐसा किया गया यह हम सब को जानना सुनी है। जो युवा चात्र है उनसे मिने एक मिशेश्ट मगार से मतलब जो है यह कहना चौत चाहिए मोगार से सनस्क्रित सेल्क भार्षा नहीं है। सनस्क्रित Ozक अवक भार्षा नहीं है। सन्स्क्रित एक विज्चान है धने विज्चान है। और इस धनि विज्चान अभी आप उत्लों अपने अप्रवा में एक्पा rights कि- मन्जु वही, जिक्को इवर्ड विला था मिलेशने, कि दिनो नहीं पहा था कि गरित और संव्चित की साहता से, संगीत और भरित की साहता से, मैंने कुछ सवाल गुश्पा किया. भारत कि अधा, मन्झु भारत कौने? जो आज विदेश ने है उनको एवार मिला है उनको ये स्टेप्मेंन दिया आपने बारों पढ़ा होगा पंगल 20 दिन पहले नगाता न्यूज में थी बहुत बढ़ा उनको बुरसकार मिला और उनको ने कहा है कि संकीत और संस्कित की साहिता से गनीत के मेरे कई साहित जो इड संसकित की बात कही संगित गनिविध्या है संस्कित हैं और गनीत अपने आप में जिसकों अंत गनीत कहते है वैसे तो पीज गनीत है रिखा गनीत है लेकिन गनना गनना कंप्यूटर का काम काम कलीशन का काम एक या पनसका बहुत उसका रूप है लेकिन उसका जब विस्तार हुआ दिरे दिरे is को अल्किंटेश्चào इंट्लिजेंस यानि क्रित्रिम ने दाप क्रित्रिमप्रज्या को कंप्यूटर है आप मारवाडी में, नाजिस्थानीं में बोलीए, मैं काठ़्ावाडी में बोलू, आप Märualjinे में बोलें, आप भोजपूरी में बोलें, यह सब भाशाये भाशा ये बन एक बोलिया है, कोलोपियल एक भाशुत भाशा है, लेकिन एक ऐसी भाशा, आपके करेंसी नौट में जो सत्रा लिखी हुई है, बंदर प्रिंटीन है और अंगेली जो इंदी है, सत्रा भाशा है, वो जिसका वांगमे है, साहित्या है, विच इस रिखनाइज भाशा ये गवर्मेंट ऑफ इंडिया और गवर्मेंट अपके कंट्री और जिसकी सर्था, जिसका टेक केर, जिसका प्रचाव प्रसार और संधार मेंटिनेंस का ध्यानत्ती है, वे सब भाशा ये है, या मैं यू कहूं, भाशा नाम अभिड़ती, भा अशले अर्यासा भाशा, याही अस्माकम गूठतमानाम भावानाम, सुक्ष्वतमानाम विचारानाम, अभिव्यक्तों, सारलेरस अवर्थाक्षमा, साभाशा, जो हमारे गहत्तम भावों को, और सुक्ष्वतम विचारों को साहता से, संक्षेट में भी, और द्यास बद्य कि माने विस्तार से भी अमीरत तक उते वह वास्ति में भाशा और ये हमारे मनिश्यों ने कई वर्षों की साधना और विध्यान के दुआरा परापर्शंति मध्यमा वैकरी जिसको आज एक धरी विध्याने एनालोग और एकॉस्टिक बोलते हैं और उसके बाद दिजितल साउंड, FM साउंड, सुपर साउंड, अल्त्रा साउंड ये जो धनी के अलेख धेद अभी आ रहे हैं और आएंगे आप SRS देजते हैं धनी के कारण, आप दूरदर्शन के पटल पर चित्र देखते हैं धनी के कारण, आपका जो विटिकल साउंड है वो बहुत कुछ काम धनी के कारण करता है, तो ये धनी विध्यान के द्वारा जो इक विशेश्ट से अपने आप तो पहचानदी की विध ही है, वो है सकते हैं, आप दिखिए, भाशाओं में भी जो बुलिया है, उसमें भी साहिते हुआ है, और ऐसा घखा जाता है, तो आजकल आसान हो गया कि आप कंप्यूटर के मदद रूप और पर आप सरच के लिए, और उसको मदद से, हैल्प से, आप जहां जाएंगे कि विश्वक कितनी भाशा है, विश्वक के अन्य नेशों में बहुत सारी भाशा है थी, वो उत्पन्न हुई, कुछ समय रही और बर गए, समात्र होगी, आज भी नागारेंड में 19 या 20 बोलियां बोली जाते हैं, और उसमें 2-4-6 साल में परिवंतर आता रहता है, जैसे कि आपने हिंदी में सुना है, चार कोस्ट में बानी आठ कोस्ट में बानी इस तरह से आपका वहावरा है, कि स्वाफ और बोली का लहजा बतल जाता है, राजस्तानी में भी कहता हैं, राजस्तानी भाशा का बोलीया है, बुजणाती में मेरी बातिमाशा बुजणाती है, वह जिसका अपना साहित्य हो और जो काल जरी मारे लगा तरह चलती है वही तो उसकी चिरंदता है और विश्रो में कौन से इसे दुश्री भाषा है जो समस्कित के साथ अपना समानताय पुर्णा कर सके है काल गर्म की सबसे या विध्यार की सबसे या व्याक्रण की दिश्री से मंडा ये जो चीर की भाषा है या युनान की ग्री है उनके प्राचित सुर्फुमें बहुत भेर आया है वो भाषा भी कहने कहते हैं जो भाषा अक्याक्याक्षे वो जानते हैं तो मैं एक संस्कित के पहते हैं नहीं दोई कारणिस कुल पर हैं जो सुचनषुर के बात कहने के लिए ७ॉष की परिवर्त हुं सब्सक्राइब को बारण की हिए से प्रिवर्ता spya कारण में साधन मदल गया है हमारी जीवन बद्रती बदल गई है, हमारी सोच लेंगी एक जो शैली है, उसमें भी परिवर्त बनाया है, लेकिन इसके बाद ही, इस बाहिय परिवर्त के बाद ही, मैं अगर कहूं, विवेकारण जी की भाषा में, कि there is unity in diversity, इन सब भीविर्तावों में, इन सब परिवर्तों में एक अंतरप्रवाहि कोई तर्थवा है, जो हम सब को जोड़े रखा है, और जो महागविने, अपने वागवे में जिन परप्रावों को और जिन सनातर तर्थव के बाद रही है, वो आज भी जीवित है, और आए रखना है, आगे ले जाना है, और इसमें हम सब का करतव्यत एकठा हो जाता है, कलेक्टिव रेस्पंसिलिटी, सामुनी दाईवी को हो जाता है, और ये खलो युवाराना, युवकाह छात्राह, तेशां दाईट्वं समधिकंवर्दते, यतोही ते एवा करणधाराह, ते एवा भविष्वतिकाले अनागते अरेहसे अस्माकं परंपराराह, अस्माकं विजाराह, अस्माकं सनातन तक्वाराह, यत्वित्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत प्रेक्टिस में पट्पेंग दोहा है हिंदी में अरत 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 अभ्यास के जर्वति हो तो अभ्यास के बारा ही लेकिन क्या होता हमारी साथ जिनते हैं तो बहुत पार हमारा ध्यरी हमको साथ नहीं देता है ध्यरी पीछ में चुप जाते हैं और आगे भी बैठाते हैं आप सबसे केवले मैं अनुभूत सत्या आके सामने रखूँगा अगर मैं हार जाता है अगर मैं छोड़ देता अपना जो मेरा पैशन कहूँगा कि संस्क्त पढ़ना है तो एक सुदूर पश्चिम में काठ्यावार के छोटे से गाव में पैदा हुआ अब दिवान इंसागर काशे में जाके पढ़के 40 साल कर विडिया में करता है और आज आपके सामने बने दोवरों के साथ इस बात को कहता है तो उसके पीछे नहीं कहीं बहुत सारी बादा है बहुत सारे संगर्षबे से आपने कहें बहुत सारी परिश्यामया यह तो जीवन का एक अंगा है उसके प्यों हाए और इसी जो महां कवी कहिए या महां जो सर्जद है उनको कहिए उलगाता रहा है तो मैं अपने बात को इस संक्षित बात को महागवी निरारा के शब्दो नवा तिनावालया ताल छंद वनवा नवा पंख नवा जालात मंत्र रवा नवा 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 के नवा बिह तो नावा परने नवा श्वरादे वीन वादिनी हम अधे देनी नहीं है वादो झाय तो खाल कमझें